गुड मॉर्निंग एवरीवन ये दो दिन पहले का video है, मैंने ekadashi किया था तो उसका ब्रेकफास्ट और लंच हम शेयर करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो साबू है और इसमें मैंगो दिया हुआ है। तो मैंने पहले साबू को स्टीम कर लिया, उसके बाद अच्छी तरीके स्टीम करने के बाद मिल्क और मैंगो के साथ ब्रेकफास्ट में दे दिया हस्बैंड को और मैंने भी सेम सेम ही खाना ब्रेकफास्ट में खाया। उसके बाद दोपहर का टाइम था तो मैंने थोड़ा सा घी डाल के फिर से मैंने स्टीम करने के लिए छोड़ दिया। थोड़ा सा पानी डाल के, क्योंकि हर टाइम नॉर्मल खाते खाते हम लोग बोर हो चुके थे, क्योंकि हर पंद्रह दिन के बाद एक बार खाना पड़ता है फ्रूट्स एंड सागू तो इसके लिए मैं थोड़ा सा अलग करना चाहती थी। तो ये थोड़ा सा मैंने घी और पिंक सॉल्ट डाल के इसको अच्छी तरीके से मैंने पाँच मिनट के लिए स्टीम करने के लिए चढ़ा दिया पानी डाल के नीचे। तो पहली बार मैं ये ट्राई कर रही हूँ, कैसा हुआ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगली video आप देखते रहिए, उसके बाद ही आपको पता चलेगा। तो आप देख सकते हो पानी डाल चुकी हूँ और इसको कवर करके रख चुकी हूँ। इस साइड में मैंने आलू ले लिया और यहाँ पे कैरेट ले लिया। इसको छोटे छोटे पीसेस में मैं काट लूँगी। आलू, कैरेट और चिल्ली को मैं काट लूँगी। सब कुछ मैंने काट लिया, आप देख सकते हो बहुत ही छोटे छोटे पीसेस मैंने काटा है और यहाँ पे मैंने मूंगफली को रोस्ट करने के लिए कढ़ाई में चढ़ा दिया। मूंगफली को अच्छी तरीके से हम लोग रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टीम हो रहा है, अभी भी बाकी है, कम से कम और दो से तीन मिनट तक बाकी होगा। इस बीच में मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया, इसमें करी लीफ डाल दिया, सरसों डाल दिया और आलू को छोड़ दिया, थोड़ा सा पिंक सॉल्ट और ये क्या बोलते हैं इसको, हल्दी डाल के। अच्छी तरीके से हम लोग इसको फ्राई कर लेंगे और यहाँ पे मैंने मूंगफली को ग्राइंड करके छोड़ दिया, पूरा पाउडर बना लिया इस बार, क्योंकि हस्बैंड को पीसेस में पसंद नहीं है। और आप देख सकते हो यहाँ पे साबू भी रेडी हो चुका है, अभी स्टीम हो चुका है, कलर भी चेंज हो रहा है। मैंने थोड़ा सा चम्मच से हिला दिया कि, कि चारों ओर अच्छी तरीके स्टीम हो जाए। कलर जैसे चेंज हो जाएगा, मैंने आग बंद कर दिया। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो आलू हाफ डन हो चुका है। मैंने यहाँ पे कैरेट डाल दिया। कैरेट डालकर थोड़ा सा मैंने रॉक सॉल्ट ऐड कर दिया इसमें और चिल्ली भी ऐड कर दिया। मेरे साउंड से आपको पता चल रहा है मेरा बुखार है, अभी भी बुखार है, इसलिए मैं कंटिन्यू video नहीं डाल पा रही हूँ। तो अभी मैं ये बना रही थी, इसलिए मैं video तो मैंने बहुत सारा बनाया है, मैंने साउंड बहुत ख़राब है इसलिए मैं ऐड नहीं कर रही थी। तो मैंने यहाँ पे भी थोड़ा सा पिंक सॉल्ट ऐड कर दिया, इसको अच्छी तरीके से हम लोग भून लिया। स्टीम हो चुका है, आप देखो कलर भी चेंज हो चुका है और ये कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है। फिर मैंने यहाँ पे मूंगफली ऐड कर दिया। मूंगफली को अच्छी तरीके से हम लोग इसमें कोट कर देंगे, क्योंकि मैंने देखा जो स्टीम किया हुआ साबू है वो थोड़ा सा चिपका हुआ है, जैसे चिपक जाता है, और जो हम लोग नॉर्मल खाते हैं फ्राई करके वो चिपकता नहीं है। मगर ये जो एजड लोग होता है उसके लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है, ये आप देख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली ऑलरेडी मिक्स कर चुकी हूँ और अभी इसको कढ़ाई में डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से हम लोग दो मिनट के लिए भून लेंगे।
यही है आज का लंच और डिनर, क्योंकि आज सारा दिन यही चलेगा। और फ्रूट्स में है मैंगो और ब्रेकफास्ट में मैंने दिखाया मैंगो और सागू था, वो भी स्टीम किया हुआ। तो जो भी एजड आदमी है या औरत जो भी है एजड है तो वो आराम से खा सकता है इसको, बहुत ही सॉफ्ट रहता है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करना। मैंने यहाँ पे धनिया लीफ भी ऐड कर दिया। और अगर जो खाना नहीं चाहता है ज़्यादा सॉफ्ट तो वो डायरेक्ट फ्राई कर सकता है। तो आज के लिए इतना ही। आज का ekadashi ख़त्म हो गया, पंद्रह दिन बाद फिर से आएगा तो फिर से कोशिश करूँगी और कुछ खा सकते हैं या नहीं, क्योंकि ऐसे ही चलेगा पंद्रह एक साल तक हम लोगों का। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, बाय बाय।